कल की अवतार भगवान श्री विष्णू ने अपने साथवे अवतार में श्री रान के रूप में इस प्रित्वी पर जन्म लेकर दुष्ट रावन का निर्दालन किया महाकाव्य रामायन में इस अवतार की कथा तो हम सभी जानते हैं कलियोग के शुरुवात में भगवान श्री विष्णू ने इस प्रत्वी पर अपने सबसे मोहमई और पूर्ण अवतार श्री कृष्ण के रूप में जन्म लिया श्री भगवत गीता के रूप में उन्होंने दी हुई शिक्षा हमें हमारे जीवन के अंतिम शाश्वत मूल्य हासल करवाने में मदद करती है भगवान श्री कृष्ण के इस प्रत्वी को छोड़ने के साथ-साथ कलियोग प्रारम हुआ हिंदु धर्म अपना सत्वक हो बैठा वेदों की सत्यता पर प्रश्ण पूछे जाने लगे शुन्य कर्म कांडों ने भगती की जगा ले ली भगवान श्री विष्णों ने इस प्रत्वी पर सिधार्थ नाम से जन लिया उसे हम गौतम बुद्ध के नाम से जानते हैं कई सालों तक भगवान बुद्ध ने हमें शान्ती और सत्भावना की शिक्षा दी कई लोग उनके शरण में गए और उनकी शिक्षा अंगिकृत की लेकिन कलियोग का प्रभाव बढ़ता जा रहा था लेकिन अभी सभी आशाएं खत नहीं हुई हैं असत्य और हिंसा का प्रभाव जब अपनी चरण सीमा पर पहुँच जाएगा तब भगवान विश्णों अपने कल की अवतार में इस प्रित्वी पर फिर से जन्म लेंगे और तब शुरू होगा नया यूग जिसे कहा जाएगा सत्य यूग इस यूग के लोग सशक्त वुद्धिमान और जीवन के उच्च मूल्य का जतन करने वाले रहेंगे सावधान अब समय आ चुका है भगवान श्री विश्णों दुष्टों का निर्दालन करने स्वयम आ रहे हैं